बिहार के बोधगया में कई दिनों से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर दुकानदार धरने पर बैठे हुए हैं। दुकानदार से मिलने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी धरना स्थल पर पहुँचे। जीतन राम मांझी ने मगध परिमंडल के आयुक्त से फोन पर बात करते हुए आग्रह किया कि फुटपाथ दुकानदारों को उनकी जगह पर दुकान लगाने की अनुमति दी जाए, क्योंकि फुटपाथ दुकानदारों का दुकान ही एक सहारा है जिससे वो जीवन यापन कर घर परिवार चलाते हैं। दुकानदारों को हटाकर कुछ जगह पर लोहे से घेराबंदी कर दिया गया है। इन दुकानदारों का दुकान नहीं मिलेगा तो बेरोजगार होने के कारण यह नक्सली बन जाएँगे और अपराध का एक माध्यम बन जाएँगे। बोधगया के दुकानदारों को मंदिर की सुरक्षा के नाम पर हटाया गया है, लेकिन बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने कहा कि दुकानदारों के रहने से ज़्यादा असुरक्षित पर्यटक रहते हैं, क्योंकि दुकानदारों को नहीं रहने के कारण सड़कों पर सन्नाटा पसर जाता है और घटनाएँ घटने लगती हैं। यह भी एक विशेष बड़ी बात है कि दुकानदार रहेंगे तो सुरक्षा की जवाबदेही दुकानों की ही बन।
यही चाहते हैं कि एक तो आज अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति है, वे लोग अपना छोटा छोटा रोज़गार करके जीवन जी बसर कर रहे थे। एक दुकान नहीं, वो एक परिवार का मामला बनता है और इन लोगों को जब हम रोज़गार नहीं दे सकते हैं तो रोज़गार छीनने का मेरा क्या औचित्य है, एक चीज़। दूसरी चीज़, ये लोग अपने मन से नहीं रह रहे थे। बताया गया है कि बजाबता ये जो नगर परिषद था हमारा या नगर पंचायत थी, जिसका जो एग्जीक्यूटिव पदाधिकारी है, उससे बजाबता आदेश लेकर के एग्रीमेंट के साथ ही लोग यहाँ पर रह रहे हैं। तो वैसी परिस्थिति में इन लोगों को हटाने की क्या ज़रूरत है। तीसरी बात जो हम देख रहे हैं कि जो पेडेस्ट्रियन है उसी पर ही इन लोगों का एग्रीमेंट था। बीच में रास्ता लगता है, अस्सी फीट चौड़ी है सड़क, उससे किसी को कोई व्यवधान नहीं हो सकता है। तो इसलिए भी इन लोगों को हटाने का कोई औचित्य नहीं है। और फिर यदि इनकी संख्या ज़्यादा है तो आगे जा कर के जो दक्षिण साइड, उत्तर साइड में है कुछ जगह, वहाँ पर भी लोग को रखा जा सकता है। मैंने where there is will there is way. अगर ये रहे कि हाँ लोगों को जीविका देना है, लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट देना है, उसके चलते अगर ये लोग करेगा तो दोनों काम संभव है। और सबसे प्रमुख काम यह है कि ये लोग सुरक्षा का काम करते हैं, विदेशी जो आते हैं फॉरेनर उनके लिए, क्योंकि मंदिर और यहाँ बैरियर के बीच में आधा किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी है और सुनसान यदि हो जाएगा तो शाम को दिन दहाड़े लोगों को लूट लेगा या उनके इज्जत पर ही धावा बोल सकता है। उसकी सुरक्षा ये दुकानदार ही लोग करते हैं। ये सारे दृष्टिकोण से इन लोगों को रखना उचित है। यही अभी कमिश्नर साहब से हमने कहा है और रिक्वेस्ट किया है कि कमिश्नर साहब खुद आ करके या अपने लोगों से इसको दिखवा करके इन लोगों को मामला को सेटल करें। ठीक।